आज हम बनाएंगे double color knitting pattern design इस design को आप multi color में भी बना सकते हैं ये design देखिए बहुती सुंदर design है ये आपको boat की तहें दिखाई देगा ये design ये देखिए इस design को बनाना बहुत easy है इस design को इस design को बनाने के लिए आपने फंदे लेनी है six multiple और अपने design को बना सकते हैं मैंने यहाँ पर एक छोटा सा border बनाया border बनाने के बाद right side से आप इसको बना सकते हैं चलिए जैसा मैंने यहाँ बनाया न सेम ऐसा ही आप उपर बनाएंगे इस design को चलिए शुरू करते हैं design को बनाना right side से बनाएंगे हम first row सीधा बनाएंगे सीधा right side से सभी फंदे आपने क्या बनाने हैं सीधे ही बनाने हैं इस रो को सीधा बनाकर हम complete करेंगे wrong side से सभी फंदे आपने उल्टे ही बनाने हैं इस रो को उल्टा बनाकर complete कर लेंगे right side से बनाएंगे third row थर्ड रो को आपने सीधा ही बनाना है इस रो को भी सीधा बनाकर आप कम्प्लीट करेंगे यह देखिए साइड से बनाएंगे फोर्थ रो फोर्थ रो में सभी फंदे आपने उल्टे ही बनाने उल्टा बनाकर इसे भी हम कम्प्लीट करेंगे यहाँ पर 1st, 2nd, 3rd और 4th row को हमने complete कर लिया सिर्फ आपने सीधा उल्टा ही बनाना है अब राइट साइड से बनाएंगे हम 5th row 5th row में हम अपने color को change करेंगे यह हमारा H फंदा है इस फंदे को हम यहाँ पर उतार लेंगे एक फंदा हम यहाँ पर और उतारेंगे और धागे को करेंगे हम अपने साइड फिर एक फंदा आपने और उतारना यह देखे कुछ इस तरीके से धागा अपनी साइड ही रहेगा और दो फंदे अब हम यहाँ पर उल्टे बनाएंगे यह देखिए दो फंदे उल्टे बनाने के बाद अब आपने इसको फंदे को एक फंदे को ऐसे लेना है और यहां धागे को आपने पीछे करना है अब आपने वान और टू फंदो को उतार लेना है फिर धागा अपनी साइड करना है और एक फंदा आपने फिर उतारना है को करेंगे पीछे और दो फंदे अब हम इसमें उतार लेंगे फिर धागा हम अपनी साइड करेंगे और एक फंदे को उतारेंगे अब आपने दो फंदे इसमें उल्टे बनाने हैं वान और टू दो फंदे उल्टे बनाने के बाद आपने फंदे को उतारना है फिर उसके बाद आपने धागे को पीछे करना है और दो फंदे आपने उतारने है दो फंदे उतारने के बाद अब आपने धागे को आगे करना है फिर आपने एक फंदा और उतारना है अब आपने दो फंदे उ उतार लेंगे, धागा करेंगे पीछे, दो फंदे हम इसमें उतारेंगे, फिर धागा करेंगे हम आगे, एक फंदे को उतारेंगे और दो फंदे अब हम इसमें वान और टू उल्टे बनाएंगे फिर एक फंदा उतारेंगे धागे करेंगे हम पीछे और इन दोनों फंदों को अब हम बना लेंगे, यहाँ पर, sorry, दोनों फंदों को अब हम यहाँ पर उतार लेंगे, तो यह देखें, यहाँ पर 5th row को आपने इसी तरीके से complete करना है, wrong side से बनाएंगे 6th row, 6th row में भी आपने ध्यान देना है, यह हमारे फंदे उतारने वाले आ दागे को आपने करना है, पीछे और इन फंदों को बनाना है, आपने सीधा, फिर दागा अपनी side करेंगे, अब आपने 1, 2, 3, 4 फंदे उतारने हैं, दागा करना है पीछे और इन फंदों को आपने सीधा बनाना है, wrong side से, फिर दागा अपनी side करेंगे, 4 फंदों को उतार लेंगे पीछे करेंगे इन फंदों को आपने यहां पर सीधा बनाना फिर करेंगे घाग अपने साइड से रहें तरीके से कमपलीट करेंगे जहां पर यह डिजाइन बनकर हमारा कम्प्लीट हो गया टू रोज में ही सिर्फ यह आपको डिजाइन बनाना है पाकी तो आपका सीधा उलटा ही डिजाइन है और बहुत ही जल्दी बनेगा डिजाइन को सिर्फ आपने टू रोज को त्यान से समझना है और आप इस डिजाइन को बना लेंगे और वीडियो